Hello everyone, welcome to love your look. आज मैं आप लोग को ये वाली साड़ी पहन के दिखाने वाली हूँ जो कि बनारसी सिल्क साड़ी है। इसको मैंने मीशो से ऑनलाइन परचेज़ किया हुआ है। ये काफ़ी ज़्यादा हल्की साड़ी है, इसको आप ले सकते हैं। आपने मीशो ऐप डाउनलोड किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके मीशो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी खास बात और है कि जब आप फर्स्ट ऑर्डर करेंगे तो आपको थर्टी परसेंट का ऑफ मिलेगा। जल्दी से जाइए और मीशो ऐप डाउनलोड करिए। और मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो मैंने खासकर बिगनर्स के लिए बनाए हुए हैं जिनको बनारसी सिल्क साड़ी पहनने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। सो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखना। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो चलिए सबसे पहले आप लोग मेरी साड़ी देखिए। तो ये रही साड़ी और पल्लू इसका मरून कलर में है। तो मैंने जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आप वहाँ से जाके मीशो ऐप डाउनलोड करते हैं तो उसके बाद एक और कोड मैंने दिया हुआ है, अगर आप अपने फ़र्स्ट ऑर्डर के लिए उस कोड का यूज़ करते हैं तो आपको थर्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। और ये साड़ी का ब्लाउज़ है जो मैंने निकाला नहीं हुआ है। तो चलिए आपको साड़ी ड्रेप करके दिखाती हूँ। तो जो इसका ब्लाउज़ है मैं उसको फ़र्स्ट टकिंग में यूज़ कर रही हूँ, अपने बेसिक टकिंग में। आप जब साड़ी लेंगे तो आपको ब्लाउज़ अगर स्टिचिंग करवानी है तो आप ब्लाउज़ निकाल सकते हैं। फ़िलहाल अभी नहीं करवाना था मुझे, तो मैंने इसका यूज़ साड़ी ड्रेपिंग में कर लिया है। और जब भी आप साड़ी ड्रेप में बेसिक टक करते हैं तो उसको थोड़ा सा टाइटली टक करें और ध्यान रखें कि आपकी साड़ी बिल्कुल फ्लोर टच होनी चाहिए। अगर आपको हाई हील्स पहनने हैं तो आप हील्स पहन के ही साड़ी वेयर करिए। तो फर्स्ट टकिंग के बाद अभी चलते हैं पल्लू की तरफ। तो प, ये रहा पल्लू और इसको मैंने ऐसे रफली अभी पकड़ लिया है। इसको पीछे से घुमाते हुए अपने लेफ़्ट शोल्डर पर रखना है और लेफ़्ट शोल्डर पर रखने के बाद इसकी लंबाई मेज़र करेंगे कि लंबाई कितनी चाहिए, आपको जितना पसंद है। बस इतना ध्यान रखना कि पल्लू ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपकी साड़ी ड्रेपिंग अच्छी नहीं लगेगी। तो मैंने पल्लू का जो बॉर्डर है इसको पकड़ते हुए मैं आगे की तरफ यहाँ पे टक करूँगी। उसका रीज़न ये है कि कई बार जब हम इसको टक नहीं करते हैं तो जब हम प्लीट्स बनाते हैं पल्लू वाले तो वो उल्टा सीधा हो जाता है। फिर बाद में जब हम अपने प्लेट्स में पिनअप कर लेते हैं, फिर सामने के प्लेट्स बनाने चलते हैं तो वहाँ पे जो है पल्लू उल्टा पुल्टा हो सकता है, इसलिए मैंने वैसा किया है। तो चलिए अभी बना लेते हैं पल्लू के प्लेट्स। तो पल्लू के प्लेट्स बनाने के लिए मैंने ये ट्रिक आप लोगों को कई बार बताया हुआ है कि अगर आप प्लेटिंग इस तरीके से करते हैं तो आपके सारे के सारे प्लेट्स एकदम एक बराबर से बनेंगे। तो जो लोग अभी साड़ी पहनना सीख रहे हैं वो प्लेटिंग इस तरीके से करेंगे तो उनके लिए थोड़ी सी आसानी होगी। तो यहाँ पे मैंने सारे प्लेट्स बना लिए हैं। इसको एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर दूँगी, इसलिए क्योंकि कई बार प्लेट्स अरेंज करने टाइम एक आध प्लेट्स इधर उधर रह जाती है, इसीलिए यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन लगाया है। अभी मैं एक एक प्लेट्स को अच्छे से अरेंज करूँगी, जो गाइडलाइन है वही मैं फॉलो करूँगी। इसके बाद इसको मैंने शोल्डर पर रख लिया है। इसका एक ये है कि जब आप शोल्डर पर रख लेते हैं तो आपका दोनों हाथ बिल्कुल फ्री हो जाता है। इसके बाद आप आराम से प्लीटिंग कर सकते हैं। देखो कई बार ऐसा होता है कि अगर आपकी साड़ी की बॉर्डर जो है हैवी है तो आप शोल्डर पर रखेंगे तो वो खिसक जाएगी, आ, सारे प्लेट्स बेकार हो जाएंगे। तो अगर आपकी साड़ी हैवी है तो आप वहाँ पे क्लचर लगा लीजिए प्लेट्स बनाने के बाद, उसके बाद अपने शोल्डर पर रख के सारे प्लेट्स को अरेंज करिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने अपने सारे प्लेट्स को अरेंज कर लिया है तो अभी लंबाई मेज़र करने के बाद इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर रही हूँ। जब भी आप सेफ्टी पिन लगाते हैं तो थोड़ा सा पीछे होके लगाइए तो आपकी साड़ी बिल्कुल फिट रहेगी। अगर आप झुक के कोई काम करते हैं तो आपका कंधे का प्लेट्स जो है वो इधर उधर नहीं जाएगा। तो एक बार मैंने अपने सामने के प्लेट्स को फिर से अच्छे से सेट कर लिया है। इसको सेट करने के बाद जो अंदर का ये बॉर्डर है, इसको मैंने हल्का सा फोल्ड किया है और फोल्ड करने के बाद एक छोटे सेफ्टी पिन से अपने ब्लाउज़ और इस बॉर्डर को अंदर से पिनअप कर देंगे। इससे क्या होगा कि सारे प्लीट्स बहुत ही अच्छे से सामने से नज़र आएँगे। जब आप देखेंगे कि इस बॉर्डर के ऊपर बाकी सारे प्लेट्स जाएँगे तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाता है, ठीक। तो अभी मैंने जो सेफ्टी पिन लगाना आप लोगों को बताया है इस प्लेट्स में, अगर आपकी साड़ी हैवी बॉर्डर की है तो ज़रूर से ज़रूर फॉलो करें। बाकी अगर आपकी साड़ी हल्की है तो आप ना भी लगाएँ तब भी चल सकता है, आपकी प्लेट्स अरेंज हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से घुमाते हुए यहाँ से देखिए, ये मैं मेज़र कर रही हूँ और जहाँ दूसरी साइड में जितना मेज़र की हूँ उसको उतना छोड़ देना है, लगभग एक हाथ साड़ी आपको छोड़ना है सामने के प्लेट्स बनाने से पहले, उसके बाद प्लेटिंग करेंगे। तो सारे के सारे प्लेट्स अभी बन चुके हैं। एक बार इसको मैं बराबर से पकड़ूँगी और क्योंकि इसको टाइट पकड़ना है, नहीं तो आपकी प्लेट्स इधर उधर खिसक सकती है। इसके बाद ऊपर का प्लेट्स मैंने हटा दिया है, अंदर के सारे प्लेट्स को मैंने खींच के सही कर लिया है। अभी एक एक प्लेट्स को बराबर से इस तरह से पकड़ेंगे और हाथों से प्रेस कर देंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं एक आध प्लेट्स रह गया है जो अंदर छुप जाते हैं, इसीलिए इस तरीके से आपको झटक के अपने सारे प्लेट्स को सही करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं अपने सारे प्लेट्स को अच्छे से टक कर लेती हूँ। और जब भी आप अपने प्लेट्स को टक करते हैं तो बेली बटन के सामने टक करिए, नहीं तो हल्का सा राइट जाके लेफ़्ट की साइड तो बिल्कुल भी टक मत करना, आप साड़ी बीचों बीच सेट कर सकते हैं। इसके बाद एक बड़े सेफ्टी पिन से इसको सिक्योर करूँगी सारे प्लेट्स और पेटीकोट को लेते हुए। ये सेफ्टी पिन अंदर से लगाना है, ये सेफ्टी पिन आपका दिखेगा नहीं। और इसको लगाने से फ़ायदा ये रहता है कि जो प्लेट्स आपने जैसे टक किए हैं वैसे ही रहेंगे जब तक कि आप अपनी सेफ्टी पिन निकालेंगे नहीं। इसके बाद ये वाला बॉर्डर आप देख सकते हैं टाइट करते हुए दूसरी साइड से थोड़ी सी यहाँ पे जगह है तो इधर से जो मैंने एक हाथ साड़ी छोड़ी थी इसको खींच लेंगे और इसको आप अच्छे से खींचिए, मतलब कि बहुत ज़्यादा नहीं खींचना, नहीं तो आपकी साड़ी नीचे से उठ जाएगी। इतना खींचिए कि दूसरी साइड आपको बिल्कुल टाइट फिटिंग साड़ी दिखे। आप देख सकते हैं छोटे-छोटे यहाँ पे प्लीट्स बन जाते हैं अगर आप ऐसे खींचते हैं और इससे साड़ी का लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है।
और आपके राइट साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रह गया है उसको भी आपको टक करना है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन पीछे की तरफ ले जाते हुए इसको टक करें जिससे आपकी साड़ी बिल्कुल अच्छे से दिखे। और इसके बाद एक एक प्लीट्स को मैं इस तरीके से प्रेस कर रही हूँ। और अभी आप देखेंगे कि एक आध दो प्लीट्स ऐसे अंदर फंसे हुए हैं कि उसको मतलब सही करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस तरह से आप अपने सारे प्लीट्स को पकड़ लीजिए। पकड़ने के बाद इसको अपने हाथों से आपको प्रेस करते जाना है। जो बनारसी सिल्क साड़ी होती है, एक बार अगर आप अपने प्लेट्स को अपने हाथों से ही प्रेस करते जाएंगे तो फिर बाद में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो इसीलिए मैं एक एक प्लेट्स को वन बाय वन करके पकड़ के अरेंज कर रही हूँ। और हाँ, अगर आपको इस तरीके से प्लेट्स को अरेंज नहीं करना या आपसे नहीं होता है तो आप एक चेयर पे बैठ जाइए, उसके बाद हल्का सा झुक जाए, वन बाय वन करके इसको भी अरेंज कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे कि मैंने बताया हुआ है। आप ऐसे झुक जाएं और अपने सारे प्लेट्स को अच्छे से सेट कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये सेट हो जाता है। इसके बाद जो मैंने एक सेफ्टी पिन लगाया था अपने पल्लू में, वो निकाल रही हूँ। उसको निकालने के बाद फ्रेंड्स ये रहा मेरा फाइनल लुक। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से साड़ी ड्रेप हुआ है।
होप सो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक का बटन क्लिक करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। जब मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन आसानी तक पहुंचती रहे। सो मिलती हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम, अपना ध्यान रखना।